गुड मॉर्निंग दोस्तों, आप लोग का स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel the Vision Class all subject में। आज फिर से मैं प्रैक्टिस सेट आपका लेकर के आया हूं bihar police 2023। याद रखिएगा प्रीवियस क्वेश्चन है, अगर वीडियो को मिस करेंगे तो आप बहुत पछताइएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपका टाइम गवाए बिना। तो आज का जो पहला क्वेश्चन है उसको आज देखेंगे। आज का पहला क्वेश्चन है, भारत में परमाणु ऊर्जा कार्यक्रमों का जन्मदाता किसे माना जाता है, यानी कि जनक किसे माना जाता है। ऑप्शन ए में है doctor A P J Abdul Kalam, option B में है doctor Homi Jehangir Bhabha, option C है सतीश धवन, ऑप्शन डी है डॉक्टर सी वी रमन। तो जल्दी से आप बताइएगा इसका सही आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर होगा, याद रखिएगा, भारत में परमाणु ऊर्जा कार्यक्रमों का जन्मदाता कहा जाता है, वह कहा जाता है डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा। ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, बी बिल्कुल सही होगा दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखेंगे। प्रश्न नंबर आपका दो है, U N A U N O, याद रखिएगा यू एन ओ की स्थापना किस वर्ष किया गया था। जी हाँ दोस्तों, याद रखना है यू एन ओ की स्थापना किस वर्ष की गई थी। अगर आप आंसर जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दीजिएगा। ऑप्शन ए है 1935, ऑप्शन बी है 1940, ऑप्शन सी ऑप्शन है आपका 1945, ऑप्शन डी है 1955। तो U N A U N O की स्थापना कब हुई थी? तो वह हुई थी, याद रखना है, 1945, 1945 में, यानी कि 1945 में। ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, तो सी बिल्कुल सही होगा जी। अगला क्वेश्चन है उसको देखिए, क्वेश्चन नंबर आपका तीन है, देश का प्रथम देश का प्रथम परमाणु रिएक्टर अप्सरा की स्थापना कब की गई थी? जी हाँ, याद रखना है, देश का प्रथम परमाणु रिएक्टर अप्सरा की स्थापना कि, किस वर्ष की गई थी या कब की गई थी? ऑप्शन आपका ए है 1945, ऑप्शन बी है 1948, ऑप्शन सी है 1956 और ऑप्शन डी है 1966। तो ऑप्शन ये आपके पास चार है, जल्दी से आप बताइएगा दोस्तों, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही होगा। याद रखना है, जो आपका प्रथम परमाणु रिएक्टर अप्सरा की जो स्थापना हुई थी 1956 ईस्वी में हुई थी, याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है उसको देखेंगे। प्रश्न नंबर चार है कि पहले योजनाओं को अंतिम स्वीकृति यानी कि अनुमोदन किसके द्वारा प्रदान की जाती थी? याद रखना है जी कि योजनाओं को अंतिम स्वीकृति पहले किसके द्वारा प्रदान की जाती थी। ऑप्शन ए है योजना आयोग, ऑप्शन बी है राष्ट्रीय विकास परिषद के द्वारा, ऑप्शन आपका सी है वित्त आयोग और ऑप्शन डी है निर्वाचन आयोग के द्वारा। तो ये योजनाओं के अंतिम स्वीकृति जो मिलती थी वह मिलती थी, याद रखना है, राष्ट्रीय विकास परिषद के द्वारा। ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? तो बी बिल्कुल सही होगा जी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया था? याद रखना है दोस्तों कि गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया था। ऑप्शन ए है प्रथम पंचवर्षीय योजना, ऑप्शन बी है तृतीय पंचवर्षीय योजना, ऑप्शन सी है पंचम पंचवर्षीय योजना और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। जल्दी से अपना कमेंट बॉक्स में एक सही आंसर दीजिएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा गरीबी हटाओ का नारा ये जो आपका था पंचम पंचवर्षीय योजना से मिला था। ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? तो सी सही होगा जी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है उसको देखेंगे जी। आपका प्रश्न नंबर आपका छह है कि बारहवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल था। याद रखना बारहवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल कब से कब तक रहा? ऑप्शन ए है दो हजार, ऑप्शन ए है 2010 से 2015 तक, ऑप्शन बी है 2012 से 2017 तक, ऑप्शन सी है 2015 से 20 और 2016 से 21। तो जल्दी से आपको बताना है इसका सही आंसर जो हो जाएगा वह हो जाएगा 2012 से 2017 ईस्वी तक आपको बारहवीं पंचवर्षीय योजना चली थी। ऑप्शन आपका क्या हो जाएगी? तो बी होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है रमन अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? जी हाँ, रमन अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन ए है मुंबई, ऑप्शन बी है कोलकाता, सी है चेन्नई और डी है बंगलोर। तो सीबी जो रमन थे उनका अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थापित हुआ? ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? तो डी होगा बंगलोर में इसका आंसर होगा। याद रखना है रमन अनुसंधान केंद्र कहाँ है? तो बंगलौर में है। ऑप्शन आपका डी होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना किस वर्ष की गई थी? जी हाँ, भारत में परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो वह की गई थी आपका 1948 यानी कि 1948 ईस्वी में की गई थी। ऑप्शन आपका सी हो जाएगा सही। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है उसको देखेंगे। प्रश्न नंबर आपका नाइन है, भारी जल डी टू ओ है ना, यहाँ डी टू ओ हो जाएगा, याद रखना आपका टू होगा। डी टू ओ की खोज किसने की थी? जी हाँ, भारी जल की खोज किसने की थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वह याद रखना एच सी यूरे। याद रखिएगा एच सी यूरे ने भारी जल का खोज किया था, ड्यूटेरियम ऑक्साइड डी टू ओ। याद रखना दोस्तों, ऑप्शन ए आपका सही होगा जी।
चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है उसको देखेंगे। प्रश्न नंबर आपका दस है, प्रत्येक वर्ष संयुक्त राष्ट्र दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? ऑप्शन ए है बारह अक्टूबर, ऑप्शन बी है बारह दिसंबर, ऑप्शन सी है चौबीस अक्टूबर और डी है आपका दस जनवरी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन सी चौबीस अक्टूबर, ऑप्शन सी होगा जी, याद रखना है जी। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है उसको देखेंगे। प्रश्न नंबर आपका ग्यारह है कि यूएनओ के प्रथम महासचिव कौन थे? जी हाँ, यूएनओ के प्रथम महासचिव कौन थे? तो वह थे ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, तो बी यानी कि त्रिवेगली, याद रखना है त्रिवेगली। ऑप्शन आपका क्या होगा, बी होगा जी। यूएनए के प्रथम महासचिव कौन थे? त्रिवेगली थे। ऑप्शन आपका बी सही होगा जी। अगला प्रश्न है उसको देखेंगे। प्रश्न नंबर आपका बारह है, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? जी हाँ, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो वह स्थित है, आप लोग जानते हैं कि ट्राम्बे यानी कि मुंबई में स्थित है। ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, ए बिल्कुल सही होगा। दोस्तों आगे बढ़िए, अगला क्वेश्चन है उसको देखेंगे। यूएनओ की कार्यकाली भाषा कौन सी है? जी हाँ, यूएनओ की कार्यकाली भाषा कौन सी है? तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा जो आपका होगा ऑप्शन आपका ए यानी कि अंग्रेजी। ये यहाँ देखिए ए वाला ऊपर में होना चाहिए था, तो अंग्रेजी और आपका क्या हो जाएगा फ्रेंच, दोनों भाषा में आपको कहा है यूएनए की कार्यकाली भाषा है। ये दो गो होगा, ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा तो डी होगा, याद रखना ए और बी दोनों यानी कि अंग्रेजी और फ्रेंच दोनों आपका क्या होता है, तो यह यूएनए की कार्यकाली भाषा है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न को देखेंगे। आपका प्रश्न नंबर आपका क्या है, चौदह। कौन सी पंचवर्षीय योजना पूरी तरह से असफल रही? याद रखना है दोस्तों कि कौन सी पंचवर्षीय योजना पूरी तरह से असफल रही। ऑप्शन ए है प्रथम पंचवर्षीय योजना, ऑप्शन बी है द्वितीय पंचवर्षीय योजना, ऑप्शन सी है तृतीय पंचवर्षीय योजना और ऑप्शन डी है चतुर्थ पंचवर्षीय योजना। तो आपके पास चार ऑप्शन है, तो चौदह नंबर प्रश्न का जो आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा सी यानी कि तृतीय पंचवर्षीय योजना का हुआ था तो बिल्कुल असफल हो गया था, याद रखिएगा। ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सी होगा जी। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है उसको देखेंगे। प्रश्न नंबर आपका पंद्रह है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय स्थित है। याद रखना है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है नीदरलैंड में, ऑप्शन बी है स्विट्जरलैंड में, ऑप्शन सी है फ्रांस में और ऑप्शन डी है इंग्लैंड में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, याद रखना है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय जो स्थित है नीदरलैंड में है। ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही होगा।
अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि यूएनओ में हिंदी भाषा, हिंदी में भाषण देने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? जी हाँ, याद रखना है, यूएनओ में हिंदी में भाषण देने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो वह थे, याद रखना है, अटल बिहारी वाजपेयी। ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? सी बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न उसको देखिएगा, प्रश्न है सत्रह, वर्तमान में यूएनओ में कुल कितने सदस्य हैं? जी हाँ, वर्तमान में जो यूएनए में कुल कितने सदस्य हैं तो ये हो जाएंगे आपका एक सौ तिरानवे, यानी कि ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न उसको देखिएगा, प्रश्न नंबर आपका क्या है? अठारह, इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? याद रखना है दोस्तों, इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए में है कलपक्कम, बी है नरौरा, सी है कोलकाता और सी यानी कि यहाँ पर आपका डी हो गया है और सी है यहाँ ट्राम्बे। याद रखिएगा, डी में आपका कोलकाता है और सी में ट्राम्बे है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा कलपक्कम है। इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ है? ए यानी कि कलपक्कम में होगा जी, ऑप्शन ए हो आपका सही होगा। अगला प्रश्न उसको देखिएगा, प्रश्न नंबर उन्नीस है, सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? जी हाँ, सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? पाँच वर्ष, छह वर्ष, चार वर्ष या दो वर्ष का। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, याद रखना, अस्थायी सदस्यों का जो कार्यकाल होता है दो वर्ष होता है। ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? तो डी बिल्कुल सही होगा जी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न को देखेंगे। प्रश्न नंबर आपका बीस है, सुरक्षा परिषद में कुल कितने सदस्यों देश होते हैं? सुरक्षा परिषद में कुल कितने सदस्यों देश होते हैं? देश का होते मतलब कि कुल कितने परिषद का जो होते हैं, सुरक्षा परिषद के जो आ, लोग होते हैं वो कितने देशों का होते हैं? ऑप्शन ए है पाँच, ऑप्शन बी है दस, ऑप्शन सी है पंद्रह, ऑप्शन डी है चौबीस। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि पंद्रह सदस्य होते हैं। याद रखना है कुल कितने सदस्य होते हैं, तो वह होते हैं पंद्रह सदस्य क्या होते हैं जी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न को देखेंगे। प्रश्न नंबर आपका क्या है? इक्कीस, रावत भाटा परमाणु विद्युत घर किस राज्य में है? याद रखिएगा, रावत परमाणु विद्युत घर किस राज्य में है? ऑप्शन ए है चा, चांदीपुर, ऑप्शन बी है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन सी है गुवाहाटी और ऑप्शन डी है राजस्थान। तो इसका सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा राजस्थान, ऑप्शन डी के साथ चलेंगे जी दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। ऑप्शन आपका क्या होगा? तो डी होगा। अगला प्रश्न उसको देखिएगा, भारत का प्रथम परमाणु विस्फोट 18 मई 1974 को किस स्थान पर हुई थी? तो वह जो स्थान था आपका पोखरण और राजस्थान में था जी। ऑप्शन आपका क्या होगा? तो डी हो जाएगा। याद रखना है जी, परमाणु विस्फोट जो हुआ था 18 मई को हुआ था 1974 में, जो पोखरण में हुआ था, राजस्थान में पड़ता है।
अगला प्रश्न है, पहली पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित है? जी हाँ, पहली पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित है? तो इसका जो सही आधारित है वह है हेरोल्ड डोमर मॉडल पर। ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? तो ए बिल्कुल सही होगा जी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न को देखेंगे। प्रश्न नंबर 24 है, दुनिया का पुलिस को पुलिसमैन किसे कहा जाता है? जी हाँ, याद रखिएगा, दुनिया का पुलिसमैन किसे कहा जाता है? तो याद रखना है, इसका सही आंसर हो जाएगा सुरक्षा परिषद को। ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? तो सी होगा जी। अगला प्रश्न है उसको देखेंगे, भारत का प्रथम भारी जल संयंत्र कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो भारत का प्रथम भारी जल संयंत्र जो स्थापित किया गया है वह किया गया है नांगल, यानी कि पंजाब। ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? तो डी हो जाएगा जी। जो कहाँ स्थित है? नांगल में स्थित है, पंजाब में पड़ता है। अगला प्रश्न है उसको देखिएगा, प्रश्न नंबर आपका 26 है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या कितनी होती है? जी याद रखना है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालयों में न्यायाधीशों की संख्या जो होती है वह होती है 15। ऑप्शन आपका क्या है? तो सी सही होगा जी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है उसको देखेंगे। प्रश्न नंबर 27 है, संयुक्त राष्ट्र संघ में सर्वाधिक बार वीटो का प्रयोग किस करने वाला देश कौन था? जी हाँ, जो संयुक्त राष्ट्र संघ में सर्वाधिक बार वीटो का प्रयोग करने वाला देश कौन है? तो वह जो देश है वह है रूस। याद रखिएगा, ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? तो बी बिल्कुल सही होगा, रूस ने सबसे ज्यादा वीटो का उपयोग किया है। अगला प्रश्न, बान बान की मून किस देश के के निवासी हैं? याद रखिएगा, बान की मून किस देश के निवासी हैं? तो आपका ऑप्शन है फ्रांस, जापान, बर्मा और दक्षिण कोरिया। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दक्षिण कोरिया। ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? तो डी होगा जी। चलिए अगला प्रश्न है, काकपारा काकरापारा परमाणु रिएक्टर केंद्र कहाँ स्थित है? तो वह है आपको याद रखना है, इसका सही आंसर हो जाएगा गुजरात में। ऑप्शन आपका क्या होगा? तो ये बिल्कुल सही होगा जी। काकरापारा जो है परमाणु रिएक्टर केंद्र कहाँ है? तो गुजरात में है। ऑप्शन ए सही है। सर्वप्रथम वीटो का उपयोग यूएनओ में किस देश के द्वारा किया गया था? जी हाँ, याद रखना है कि सर्वप्रथम वीटो का उपयोग यूएनओ में किस देश के द्वारा किया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा अमेरिका के द्वारा किया गया था। ऑप्शन आपका क्या है? तो सी सही होगा। अगला प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय में न्यायाधीशों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो ये इसका जो होता है 9 वर्ष का होता है। ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही होगा जी। अगला प्रश्न उसको देखेंगे, प्रश्न नंबर आपका क्या है? 32, संयुक्त राष्ट्र संघ में प्रथम महिला अध्यक्ष के किसे निर्वाचित किया गया है? तो वह जो किया गया है आपका सही आंसर होगा श्रीमती विजया लक्ष्मी पंडित का किया गया था। ऑप्शन आपका क्या होगा? डी होगा। याद रखना है, प्रथम महिला थी जी। यूएन यूएनओ के कितने प्रमुख अंग हैं? तो वह जो है अंग कितने अंग हैं? तो छह अंग होते हैं जी। ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? सी बिल्कुल सही होगा जी। यूएनए के कितने अंग होते हैं? तो छह अंग होते हैं। ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है उसको देखेंगे, सुरक्षा परिषद में कितने अस्थायी सदस्य हैं? सुरक्षा परिषद में कितने अस्थायी सदस्य हैं? ऑप्शन ए है दस, ऑप्शन बी है पाँच, ऑप्शन सी है आठ, ऑप्शन डी है दस। तो ये आपके पास चार ऑप्शन थे, ये चारों ऑप्शन आपको का है, इसमें दो बार एक ही ऑप्शन में आ गया है जी। तो जल्दी से आपको बताना है चौंतीस नंबर प्रश्न का आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पाँच, ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही होगा जी। सुरक्षा परिषद में कितने अस्थायी सदस्य होते हैं? पाँच होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न उसको देखेंगे। प्रश्न नंबर आपका पैंतीस, सुरक्षा परिषद में कितने अस्थायी सदस्य होते हैं? जी हाँ, याद रखिएगा सुरक्षा परिषद में कितने अस्थायी सदस्य होते हैं तो वह होते हैं आपके पास चार ऑप्शन है, पहले ही बता दीजिएगा, अगर आप आंसर जानते हैं तो बताइएगा। ऑप्शन ए है पाँच, ऑप्शन बी है दस, ऑप्शन सी है पंद्रह, ऑप्शन डी है बीस। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो आपको बताना है, इसका सही आंसर होगा वह होगा दस। याद रखिएगा सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्यों की संख्या टोटल दस होती है, अस्थायी की संख्या पाँच होती है, और टोटल बोल दिया जाए तो पंद्रह सदस्यों होते हैं सुरक्षा परिषद में। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है उसको देखेंगे। प्रश्न नंबर आपका छत्तीस है, यूएनओ में अधिकृत भाषाओं की संख्या कितनी है? तो यूएनओ में अधिकृत भाषाओं की संख्या जो है वह है छह। याद रखिएगा ऑप्शन आपका डी आपका सही होगा जी। अगला प्रश्न है, भारत में दूसरी बार परमाणु परीक्षण किस वर्ष किया गया था? याद रखिएगा भारत में दूसरी बार परमाणु परीक्षण किस वर्ष किया गया था? तो वह किया गया था उन्नीस सौ अंठानवे। याद रखिएगा नाइनटीन नाइनटी एट, यानी कि ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न है, चुखा किन दो देशों की संयुक्त जल विद्युत परियोजना है? चुखा, याद रखिएगा चुखा किन दो देशों की संयुक्त जल विद्युत परियोजना है? ऑप्शन ए में है भारत एवं भूटान, ऑप्शन बी में है भारत एवं अफगानिस्तान, ऑप्शन सी है पाकिस्तान एवं अफगानिस्तान, ऑप्शन डी है भारत एवं बांग्लादेश। तो ये चार ऑप्शन थे, जल्दी से आपको बताना है इसका सही आंसर क्या होगा। तो भारत एवं भूटान ये जो आपका है दो देशों के बीच आपका चूखा जल विद्युत परियोजना है, ऑप्शन आपका ए होगा। और इसी क्वेश्चन के साथ आपका होता है समाप्त। Thanks for watching this video. आपको यह वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और शेयर भी करें और चैनल को सब्सक्राइब।